नमस्कार, मैं हूँ अली अब्बास, तेज अफ़तान न्यूज में आपका सुभगत है, आईए नजर डालते हैं आज की कुछ ताजा खबरों में आप अपने ओर्गनाइजेशन के बारे में थोड़ा सा बताएं, जैसा की होग बीलिट के बारे में काफि सुना हैं, लौस एंजल से कंसर्ण हैं, तो आप ये पॉपस क्या था इस और इस और स्टार्ट करने का जैसा क्या आप फांडर ने ओर्गनाइशन तो नोनी जी नोनी मैं मैं यही पर बलाते हैं लेकिन होग बिलिट का बच्चे हैं और बच्चों के ले हम nationwide, I mean worldwide actually, कुछ भी कर सके हम जाके करते हैं, तो यही नही है कि हम Cancer से जोड़े हम Oral Care से जोड़े हम Mental Health से जोड़े हैं, हम Workshops करते हैं, Human Values के बेस पर तो हम Education से जोड़े हैं, और basically हमारा एम, Educating रही रहा है, और किसी भी social cause के हम जोड़े हैं, तो we always say, Hope Be Lit is for kids, and whatever we can do, we will do for kids. Youngstans के बड़ बड़े ambitions होते हैं, उनको एक aspirations होती हैं कि हमें doctor बना, engineer बना है, आपने ही कैसे चूश किया है? वैसे तो मैं इंजिनियर हूँ, मेरा रगुलर जाप जॉब अच्छी नेटवर इंजिनियरिंग में है, I'm a network engineer, और मैं डे जॉब करती हूँ, Hope Be Lit मेरा life purpose है, एक passion है, जो मेरे साथ मेरे दोस्तों ने जुड़ कर किया है, और यही मेसेज में देती हूँ कि यह नहीं है, यह आपके पास आता है, वह हमेश्चा आपके cause को जाएगा, मैंने देखाई कि अच्छी थोड़ा बेगर इसले जाता है, कि वह उसी को अपना job बना लेते हैं, उसको अपना पैशन रखे, जॉब ना बना है, तो नेगटिविटी है, इस चीज में पस गए हो, पेरेंट्स बह बच्चो के साथ कहीं भुष के काम कर सकती थी, जब मैं अमेरेका गई, तो आपसे आपके कौलिफिकेशन पूछते हैं, और जब आप इंजिनेर होते हैं, तो वह समझ नहीं पाते हैं, कि हो विल यू तीच किज, यू ना टीचर, तो मैंने टाग लाइन ही उस नेगटिव क्या होगा इस कोलाबरेशन का? तो वह बोले, कैसा नाम है, God Cancer, मैंने जब उनको Cancer है, तो दे, God Cancer, तो अधा हम सिंपल चीजे बनाते हैं, क्योंकि बच्चे बहुत सिंपल रहते हैं, तो इस बच्चे के ऊपर इस स्टोरी बना ही, और तीन महीने में इतना पैसा हमारे पास आया, तो हमने सुचा है, हम तो आप देखेंगे, मेरी टीम्स बहुत चोटी रहती है, I believe की क्वालिटी जादा इंपोर्टन है, क्वालिटी नहीं, भीड़बार जमा करने में कोई इंटरस्ट ना रखे, in fact, मैं बोलती हूँ कि अगर hope billet आपको लगता है, दूर है, तो आपने महले में किसी से connect कीजिए, it's all about connections, किसी महले के इंसान के साथ ही आप रहेंगे ना, वो ही hope billet का message है, आप ऐसे बच्चों से जान जानना चाहती हूँ उसके रिगड़ों, तो जैसे कि हम अफरिका गये तो वहाँ पानी की कमी है, मैं अलिटरली डिफरेंट कंत्री में दिफरेंट प्रबलम रहती है, जो कि अब फ्लू की तरह हो गई है, तो बच्चे को जब कैंसर होता है ना, तो किसी अडल से तो देखे जैसे हम music dance workshops हम क्यों करते हैं हम oral care को भी ट्विस्ट देते हैं ताकि बच्चों को मज़ा है बच्चे क्या होते हैं उनको भूलना असान है अडल लोग घुसे रहते हैं कि हम बिमार हैं हम बिमार हैं बच्चों को भूलाने के लिए music दें डांस दें तो आपको लग आपसलूटली जो भी गौरों के एक संट वापर सिर्थ ऐसेन बोलने कि अमेरिका में इनकमाया यह तो एक-एक पैसा आपस बच्चों के एजुकेसिं में जैसे हमने केंके त filters को बहा है उनके एजुकेशन के लिए हम दे एंशने इजुकेशन अवर्ज का दिया है आपसा फो इस बच्चे हो रहे कि जो देना चाहरे हैं। Brothers लेते हैं। अगर बच्चे को चैंसर है, क्या फिल होता है, कि मतलब इस बच्चे से तो एक तना से कहते हैं, हाथ दो वेटे कि हम दो, ये तो हमारी जंतगी से दूर चला जाएगा, तो वो उसके प्रती जादा प्यार वातसले मगारा, वो उटाते हैं अपना, या ऐसा लगता है, उनको कि अधिक वोड़ाता है, क्याते हैं, तो यहाँ पर जो सवाइवर्स हैं, उनकी हमने बस्टोरी सुनी तो मतलब वो स्टोरी इस रिली सुनाने लाएगा, हम सो ग्रेट्फू कि मुझे सुनने को मिली, क्योंकि कुछ पेरंस तो ऐसे थे जो डर गए, कि अब बच्चा हाथ स कि मैंने देखा है वो एजुकेशन वगेरा में उसको बहुत जादा सपोर्ट मिलेगा, तो बस पेरंस से यही दरखास है कि वो छोड़े ना हाथ, या भी किसी भी नेबर हुड में कोई बच्चा है, जिसको कैंसर है, उसका हाथ ना छोड़े, उसके हाथ को आप पकड़ें या कुछ ऐसी स्पेशल फेक्तर जिनकी वज़े सी कैंसर स्पेड हो रहा है आप सोचें तो कैंसर क्यू स्पेड हो रहा है यह इसके लिए सैंटिफिक रिजन बहुत कम है हमारे पास, if you go into medical research, there is very little evidence कि कैंसर क्यू हो बढ़ क्यू रहा है वो इसलिए हो रहा है क्यू हम होने की चीजों पर भी आप ध्यान दें पर प्लीज अपने mental health को positive मेरकियो positive maintain करें कि दुनिया में बहुत चीज़े है cancer एक चीज है जो कि मतलब हम लोग जेल सकते अगर बस इखटे रहे तो मैं लौस एंजल्स वाले जो पेशेंट्स हैं उनकी कंडिशन क्या इंडिन पेशेंट्स से कुछ अलग होती है या आपको लगता है कि ऐसी डिसीज के बाहर स्थी तो फाइनचली और मतलब हेल्थ केर के तो मतलब डेफिनिटली आपको पता ही है कि बहुत डिफिन रहते है मतलब जो हेल्स केर मिलता है बचों को सपोर्ट मिलता है वह बहुत ही अलग डायरे में है और आइज़िश की इंडिया में भी वह सपोर्ट रहे बिकॉस इंडिया का जो सिस्टेम कुछ हॉस्पितिल में गए जिनका मैं नाम नहीं ले सकती लेकिन कुछ उनकी हाइजीन ताकि बच्चा दुबारा बिमार ना हो वो एक बिमारी से औसको दूसरी बिमारी हो जाए ये तो ना हो आपके लाइफ में कभी ऐसके कुछ पेशेंट्स आए जो आप्टर कैंसर ठीक होकर वापस करेंगे बहुत सारे हैं हमारी लाइफ में तो तीन चार दिन से इतने सारे आए बहुत सारे आए इन फैक मेरी बेस्ट फ्रेंड को कैंसर है अभी और वो आई सीउ में है तो बहुत हार्ट है मेरे लिए कि वहां इसीउ में बोलती कि मेरे मरने से पहले आ जा लेकिन मैं यही याद करती कि उसने मुझे कितनी हिम्मत दी और मतलब हर बार जब मैं उसे मिलने जाती थी तो मेरे जो रेगिलर फ्रेंस ते जिनको डिप्रेशन था उनका ब्रेक अप है यह सब छोड़ी वातों में हम उलजे रहते हैं जो सब्सक्राइब करते हैं तो जब अप सर्फ करना शुरू करते न तो आपको पता चलेगा कि यू रिली सब और सेल्फ विकूज सहम लोग पैदा ही इसलिए होते हैं बस भाद तो कमा में गुजाते हैं कि लोग बिमारी से नहीं, बिमारी के डर से मर जाते हैं, मैं आप इस बाद से इतना इतिफार रखी हैं? 100% कि लोग जैसे हम बोल रहे थे कि एंसर की बिमारी होती ही है, कि हम लोग स्ट्रेस लेवल की लाइफ में जी रहे हैं, बच्चे को पर प्रेशराइज करते हैं, अब बच्चों में भी शुरू हो गया है, क्योंकि वो बच्चा पैदा हो रहा है, तो वो जिस कंडिशन में हैं, खुशी हमारे अंदर है, बाहर के इंवारमेंट का इसमें कोई असर नहीं, मतलब जो पेशेंट जादा खुश रहते हैं, अपने आप में इंडर्ज रहते हैं, तो उनके ठीक होने की चांसे जादा होते हैं, बचाए कि उनके जो मेडिसन प्रॉपर ताइमली लेते है बतलब कि कैंसर ही नहीं, जिंदगी में ही हमारे चांसे जादा रहेंगे, अगर हम खुश रहें, यह नहीं कि सिर्फ कैंसर पेशेंट ही खुश रहे हैं, लेकिन कोई भी हेल्थ कंडिशन हो, लाइफ की कंडिशन हो, उसमें आप खुश रहें और यह सब जो इतना है और एकदम चल जाती है, मैं एक लास्टिक मेसिज दे दीजिया, देखो अगर मैं रस्ते से उटके भी एकर सकती हूँ, तो आप लोग जो घर बैठे हैं, वो अपने कम्यूनिटी में किसी का हाथ पकड़ ले, आप क्यों नहीं कर सकते हैं, यह NGO जो है, पांच-छे लोग सुगाज, अब हमारे साथ हैं, को फांडर कैन किज ओगनाईजेशन की, हलो माम, हाई, मौरी साथ तुम की डॉर्टर भी है, हाई, तो प्लीज अपना इंटर्डिक्शन दे दीजिया, आप, I'm Sonal Sharma, as you said, को फांडर कैन किज कैन, जी, I'm Shubhangi, and I'm aspiring to be a psychologist, okay, nice, माम, आपके सब्सक्राइशन से कंसर्ण आपके कैना चाहेंगी, कि आपका एक तना से रूही माम से मिलना कैसे रूहाँ, so ऐसे पहले, I would just go back to the organization and then join hands with Ruhi, so as you know, this organization is being found by Poonam and Me, so I've been working for the cause for last 19 years, organization is 15 year old and I've been working for 19 years, this girl, a young lady sitting next to me is my inspiration, so she was two and a half year old when she had cancer, and she inspired me to do what I am doing, so at the most difficult time of my life, I could not find one mother to talk to, to hold hand and to say that journey is difficult but not impossible, so me and my husband on the very last day when she was getting her last chemo injection, we decided that why not we become one and stay here in All India Institute of Medical Sciences and hold hand of each and every parent who's fighting with cancer, and there I met Poonam Bagai, who is a cancer survivor, dear friend, founder, mentor, guide to me and the journey with childhood cancer started, so my first aim was to make sure that we have parents who have fought cancer with their own children and are ready to hold hand, and they are ready to hold hand, to say that they are ready to hold hand, that I am with you in this difficult room, so I can say very proudly, that we have parents support group members, where I started one day, today in Pan India we have more than 1000 parents support, 1500 parents support group members, and they are my heart of the organization, because they are doing my signature program, you are not, you are not alone, and in this journey, they are making sure that they are holding hand of each and every parent who's child is fighting with cancer, when you have a disease, are parents negative or positive? Obviously, the first thing is, your whole world comes down, you feel somebody has thrown a bomb on you, you feel this is the end of life, because for a mother, I think what Poonam was also saying, continuing with that, for a mother, the most difficult thing is life, is to see the child suffer, you can see your own self suffering, but you can't see your child suffer you know, that's the most difficult bit in life, but that is where the challenge is, because I keep telling the parents, you have to take care of the child, because everything is happening with the child, the child is going through medicine, the child is going through injection, the child is walking through the difficult journey, you just have to hold hand and say you are there. How is the journey with Poonam? As I told you that Poonam is my friend, advisor, guide, philosopher and she and I have built CanKids, and we have taken this mission that no child will be turned out of hospital for want of treatment, care or financial help. So the parents and the children are the backbone of the organization, and this is what is the co-program, Yana, the signature program. Ma'am, cancer survivors ko kya message dena jayan ki ap? Cancer survivor, yahan pe ek bati hai, and the work that is close to my heart is continuity of care. This is what CanKid is doing after curative treatment. So we are teaching our children not to be scared of the word stigma, scared of the word cancer. They don't have to be scared of stigma. They don't have to say to anybody or anybody should not do favor to them because it's their right and not their privilege. So sorry, it's the right and not the privilege. And secondly, I always tell them now you are responsible for your own health. Mommy, Papa has taken care of you when you were little babies. Now you should be responsible. You should know what are do's and don'ts. What should you do? What should you not do? So again, the clinic that is close to me is Passport to Life survivor clinic. So here we are calling the survivors and we asking the survivors to take care of their own health. They are becoming responsible for their own health. We give them Passport to Life. Passport to Life is a booklet and we get them on a portal where they can write for their own self. So they are not scared of the word. They are learning to deal with it. They are learning to deal with everything that is around or surrounded with cancer. So I can proudly say that our survivors are doing research. They are fighting for the children who are newly diagnosed with cancer. And that's the proud moment for me as a mother, as a friend, as a guide and as the founder member of Can Kids. Thank you so much. Hello ma'am. Hello ma'am. How are you? I am very big. How are you? Very good. And how are you? How are you? How are you? How are you? How are you feeling so bad? Yes. As a child who has cancer and has chemotherapy, they are getting a headache. And that's why they are getting a headache. So we have our doll's name as a doll. And we have told them that after cancer, they will get back to their head. So you are telling them that they don't feel bad? No. That's why we have told them that you have a good name of this. Because we need to work on stigma. People have to keep some strange things with cancer. So people think that cancer means death. People think that you are suffering from some reason. Or they think that you are suffering from some reason. So to fight stigma is very important. And sometimes we think that to fight stigma, we need to laugh a little bit. Right? So we have told them, let's keep the name of our children. So that it will not fail. Normally, we are listening to it. Exactly. So our children have no problem. Someone says, okay, you are sick. Yes. No problem. We will come back. Does it have to raise confidence? Is it necessary to raise confidence? Or does it have any other purpose? No. To fight stigma and to fight confidence, that there is no problem. It is not because of your disease. It is not because of your disease. It might be because of your hair. It is because of your illness. It is because of your disease. It might be because of your illness. It is very bad or your skin is dark. But these are all temporary. So that means you will be fine. But at that moment, someone will tell you something. कुछ बोलेगा आपको परिशान करेगा तो आप अपनी हिम्मत बिलकुल बना के रखना किसी ने सजेस्ट किया या तो लगा कि कहां से आप मुझे डिस्क्राइब तो मैं 38 साल की थी जब मुझे कैंसर वा था मेरे बच्चे थे साथ और तीन साल के मैं उस टाइम एकस इंडिया लीव पे वार्सौ में रहती थी और मैं कैंसर के साथ साथ डिप्रेस पी हो गए तो इस डिप्रेशन के दुरान मुझे यह लगता रहता था कि मेरे बच्चे बच्चों का क्या होगा अगर मैं मर गई और मैं सारे ताइम सोची रहती थी थी मैं मर जाओंगी फ सब्सक्राइब करें अगर हम वास्ता में चाहते हैं कि एक बिलीफ हो कि कैंसर का बच्चों का इलाज हो जाए तो हम कैंट्स रते हैं और फिर हम यह भी चाहते हैं कि लोग इसके साथ जूड़े और उनको है करें तो एक तो उस बच्चे को बिलीफ होना चाहिए कि मैं कर सकता हूं तो कैंट्स के साथ हमने कि जोड़ा क्योंकि वह बच्चे को बिलीफ होना चाहिए कि मैं ठीक हो जाओंगा मैं कर सकता हूं और और बच्चे उसके मित्र और यंग पीपल हमारे कौस से जुड़े रह सब्सक्राइब करें दुबारा होने की भी चांसिस रहते हैं तो ऐसे कोई ऐसे केसिस आया आपके सामें हम बिलकुल कैंसर वापस भी आ सकता है इन फैक्ट हम यह मानते हैं जब अडाल्ट कैंसर है तो आपको फाइव यह तक पूरी तरह से प्रॉपर अपना चेक अप कराना जरूरी है क्योंकि उस टाइम तक आपका कैंसर ज्यादर जर्दी वापस आ सकता है फाइव यह के बाद जो मेरे को चांस है कैंसर होने का वो आपको भी है मतलब इक्वल चांसे हैं कि किसी को कैंसर हो जाए बच्चों के कैंसर में यह थोड़ा और लंबा पीरिड है बच्चों के कैंसर में आज की तारिक में हमें यह मालूम है कि वो 15 साल मिनिमम उसका फॉल तरह से ध्यान रखना आपने चेकप्स बेकाइदा करना बहुत जरूरी है और वो किट्स कैन कनेक में हम अपने बच्चों को यह सिखाते रहते हैं आपको जिंदगी मिलिये है ना इसलिए जब आपको जिंदगी मिलिये तो यह बात मैंने भी सीखिती वी ग्रेट फोल तो कॉंप लिकेटेटनि अगेन समझे ज्यार था कि तक वहान होता है किस ढूरा मैं गईजरूरा की साऱ्हें कैंश बहुतत के इलाज मुष्णे उसका बचिति हूज्स कैन दराने फूरे परिवार को कितनी शीव भी श श्यां मैं आज माह étaient मावलों मुझ्हाज तक ब 15 सालों से ये काम कर रही हूं मुझे लगता है कि अगर मेरे बच्चे को अगर कुछ हो जाए तो उससे वर्स चीज एक पेरेंट के लिए नहीं हो सकती है तो अगर लेकिन उस कॉम्प्लिकेशन में कोई सहयोग देने वाला हो कोई हाथ ठामने वाला हो आपकी problem solve करने के लिए कोई रहे आपके साथ तो वो जो कॉम्प्लिकेशन हैं वो कम हो जाती है और आपकी positivity वो बढ़ जाती है और जितना हम positive रह सकें उतना हम कोई भी समस्या का सामना कर पाएंगे पर cancer और उसके इलाज में अगर लोग साथ नहीं जुड़ेंगे तो यह बहुत मुश्किल है लोगों के लिए हर केस complicated है बहुत अच्छा रगा आपसे बात करके बहुत knowledge भी मिली माम Thank you so much Thank you So guys, अब हम Can Kids के COO Mr. Harsh Kumar से meeting कर रहे हैं चोटा का Hello sir Hello Finance मतलब पैसा कहां से आएगा कौन नुमारे देने वाले हैं कहां खर्चा होगा कैसे होगा उसका पूरा हिसाब रखना balance sheet etc सब बनवाना उसका audit वगरा कराने काम operation मतलब जो भी काम हो रहा है फील में उस सब को coordinate करके ठीक से manage करना दो काम है जैसे पेशेंट्स आ रहे हैं इस से रिगार्डिंग पे उन्हें कैसे डील करता है किसके किसे मिटिंग करवानी है यह सब चीज आपका काम है देखिए हमारे पूरी एक फोर्स है हमारे पास तीन सो करीब लोग है जो पेड वर्कर समारे हैं वो हॉस्पिटल में कहीं कहीं ह तक लोग की उन्ट होती है वो एक वेल निट तरीके से काम करते हैं किसका काम क्या है सोचल वर्कर करेगा पेशन नविगेटर करेंगा डाइटिशन रहेगा सायकोलोजिस्स रहेगा वह सब अपना काम कर रह है तो उन सब के काम का कॉ divination operation का का काम होता है कि आपके लिग कित की बात करें कितने लोग कितने मैंबर्स हैं इसमें और नाजिशन में हम लोग 300 आदनी हैं इनको हम मंत में तनका देते हैं और करीब 800 लोग हमारे टोटल ग्रूप में हैं वालिंटियर से कुछ वो कंसलिटेंने को एड्वाइजर्स हैं सब लोग मिलाके के 800 लोग हम लोग काम पैसे को पूरा मैनेज आप करते हैं अमरी पूरी टीम है अब हमारी सबी लोग में दस लोग हम लोग बैठते हैं उसको मैनेज करते हैं बिलकुल किस बच्चे के लिए या किस कैंसर पेशेंट के लिए मैंसमों फंड यूज होने चाहिए हमारा एक मैडिकल बोर्ड उसमें हमरे डॉक्तर सलाकार है और उसकी हमारी मीटिंग हम्हारेज factor की मीटिंग होती हैं एक हमारे पास नीचे एको रूम है, जिसमें सब लोग एक साथ बैठते हैं, बताते हैं, यह बच्चा है, इसको यह तकलीफ है, इतने पैसे डॉक्टर ने बोलें, इस अधाल में चल रहा है, सारा के साथ आता है, और डॉक्टर हमारा उसको रिव्यू करता है, इसके बाद द आश करना है, पैसा पर्सों आएगा, इस तरह है को तकलीफ हैं, रहती हैं, अब फइरेंस के तरीके हैं, कभी आप लोट रेस कर लेते हैं, कभी आप किसी डोनर समिल जाते हैं, और कई बार क्या होता है, कि कोई न कोई एक अबमी या कोई हमकों एक डोनर अचानक आ जाता ह अब मैं आ गया इस तरह कभी कामा भुआ रुका नहीं लेकिन हाँ तक्रीफ है वन से नवाइल रहती हैं आपकी क्या इमोशन्स है इस ताइट के काम को करते हुए इतने साल से अब इस काम में लगए हुए किया भावन अंदर से कैसा फील आता है कभी ऐसा आता है कि हाँ अपनी एक बार डोनेट करके विटा हम है छिए के मैं रेटायर्ड सरकार से आद्मी हूं तो पेशन रादी खाम निकल लाता है और आपने बिलकुल वोलेंटीर हूं और देखिए क्या होता है आप जोड़ते है ना तो बड़ी बड़ी आप चीज देखते हैं एक नया लेर्णिंग एक्स्पिरिंस होता है आपको मैं बताता हूं आपको भी हमारे एक पेडिटिव केर में बच्ची आई थी जामिया की थी 11 साल की बच्ची उसकी मा नहीं थी और उसने चार बजे की करीब बोला कि मेरे को स्कूल का बच्ता चाहिए क्योंकि अगर मेरे को इसको टीचर कुछी तो क्या जवाब दोंगी उसका में बिल्कुल वो लास्टेज की कैंसर पेशन थी तो हमारे जो लोगों ने एक वहां पर नितूबला है उन्होंने इसकूल टाया भारत बंध था उस दिन खोज के एक ब आपको लगता है कि देखिए यह बच्चे को इतनी समझती कि मैं बच्चों की तो मुझे पढ़ना जरूरी है मतलब कैसा कैसी चीजें एक दो महां फिल जाते हो जो शुप में पर देखते हैं आप को बाकी बच्चें को ध्यान रखना पड़ता है जो आपको लेकर चलना है लेकि हमारे संस्ता से जुड़ते हैं मैं अभी हम लोग में रिचारच कर रहें लोंगिए उनकी जादे होती ह हमारे बच्चे ज्यादा सर्वाइव करते हैं ऐसा क्या आप लोग उन्हें पॉजिटिव करते रहते हैं या डिसीज बेटर वो क्या बोलते हैं बच्च को सबस्ट करते तो उसे मनोबल सबका बढ़ता है और चुक्कि हम बेस्ट टीटमेंट गलार ओब यृव्टिव करते हैं तो बच्चा को राइट टीटमेंट मिलता है, राइट एडवाईज मिलती है, और वो मेरा मानना है, मतलब मेरा देखना यह है कि हमको बच्चे जादा है, ठीक होते हैं. बहुत अच्छा लगाता है आपसे बादा है, और मुझे लगता है एक जुनून से भर गए हम लोग भी और हम लोग यह मैसेज बहुत लोगों को पहुंचाएंगे, एक चेन बनाना एक जंग से लड़ने के लिए बहुत ज़रूरी है, थैंक यू इमाज, नमस्का, मैं हूं आपका सुभागत है, आईए नजर डालते हैं आज की कुछ ताजा खबरों में